जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि S C I shipping corporation of India ने GP rating का कोर्स अपना लॉन्च कर दिया है। इसकी लास्ट डेट फॉर्म भरने की पंद्रह मई है और इसकी सबसे बड़ी बात यह है कि यह हिंदी में हो रहा है। तो चलिए पूरा डिटेल में प्रोसेस देते हैं, admission process क्या है, फीस कितनी है, सारा कुछ डिटेल में देखते हैं।
हम लोग गूगल क्रोम पे आ जाते हैं और यहाँ डालते हैं शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। ये लिंक हम डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे, आप वहाँ से भी ओपन कर सकते हैं। जितने भी लिंक रहेंगे हम सारे दे देंगे आपको। ये पहली देखिए शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया आ गई है, इस, इसको हम लोग ओपन करेंगे। ये एस सी आई की वेबसाइट खुल गई। हम लोग यहाँ आएंगे, देखिए ऊपर है मैरीटाइम ट्रेनिंग, हम लोग इस पर आएंगे। उसके बाद भी यहाँ है कोर्सेज, बीच में देखिए कोर्सेस है, तो नीचे आ जाएंगे हम लोग। प्री सी है, डी एन एस है, ग्रेजुएट मरीन इंजीनियर इलेक्ट्रो, और ये GP rating leading to second mate. हम लोग GP rating पे आएंगे, GP rating वाले पे। ये GP rating का खुल गया है। हम लोग और स्क्रॉल करके नीचे आते हैं। ये देखिए पूरा डिटेल में है यहाँ पे। Batch GP rating leading to second mate N C V, total seat चालीस सीट है। इसकी फ़ीस साढ़े चार लाख मेल कैंडिडेट के लिए है और तीन लाख साठ हज़ार फीमेल कैंडिडेट के लिए। कोर्स छः महीने का रहेगा। ये फॉर्म देखिए, फॉर्म की लास्ट डेट दी है पंद्रह पाँच दो हज़ार चौबीस। पंद्रह मई तक हम लोग फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और डिटेल में आ जाते हैं हम लोग। ये देखिए सबसे बड़ी बात इसकी ये है कि GP rating आप जैसे ही कंप्लीट करेंगे आपको एस सी आई के विसल पे आपको भेज दिया जाएगा। आप, आपको जॉब के लिए दिक्कत नहीं होगा और आपका अठारह महीना होगा जब ऑन बोर्ड पे, तो आप एन सी वी दे सकते हैं नियर कोस्टल वेसल के लिए एग्ज़ाम, जिसमें आपको रिकॉर्ड बुक वगैरह सारा आपका क्लियर रहना चाहिए। एग्ज़ाम वगैरह क्लियर कर लेंगे तो आपको सी ओ सी मिलेगी। हम और आगे आ जाते हैं। इसकी एलिजिबिलिटी देख ले रहे हैं हम लोग, एलिजिबिलिटी क्या क्या रखे हैं ये लोग। ये मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कैंडिडेट के लिए रखे हैं। हम लोग देख लेते हैं। पहला है टेंथ आप किसी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज बोर्ड से, सब्जेक्ट है इंग्लिश मैथ साइंस फोर्टी परसेंट होना चाहिए मिनिमम, और इंग्लिश में टेंथ में या ट्वेल्थ में फोर्टी परसेंट होना चाहिए। मतलब कि टेंथ अगर पास है तो इंग्लिश मैथ साइंस में आपके फोर्टी परसेंट होना चाहिए तीनों मिला के, और इंग्लिश में फोर्टी परसेंट होना चाहिए टेंथ में हो या ट्वेल्थ में। अगर ट्वेल्थ भी आप पास हैं फोर्टी परसेंट मार्क्स से, सब्जेक्ट है इंग्लिश मैथ साइंस, तो भी आपका एडमिशन हो जाएगा। और आप टू ईयर आईटीआई होना चाहिए जिसमें फिटर, मैकेनिस्ट, मैकेनिक और वेल्डर, टर्नर ये होना चाहिए, जिसमें आपको फोर्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए फाइनल में। अगर आप एस सी एस टी में आते हैं तो आपको पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन मिलेगा। अगर आप एस सी एस टी हैं तो आपका पाँच परसेंट का रिलैक्सेशन मिलेगा मार्क्स में इंग्लिश को छोड़कर, और पाँच परसेंट रिलैक्सेशन मिलेगा अगर आप पाँच परसेंट इंग्लिश में मिलेगा। किसको मिलेगा? अगर आप लक्षद्वीप या अंडमान निकोबार से हैं तो। मेडिकल का बताया गया, मेडिकल सिक्स बाई सिक्स या सिक्स बाई नाइन रहेगा, चलेगा। आपकी एक आंख सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए, एक सिक्स बाई नाइन है तब भी चलेगा आपको। अगर जिन्होंने ट्वेल्थ फिफ्टी परसेंट से किया है साइंस साइड से तो उनको पहले वरीयता दी जाएगी, और मैरिड में आपको अनमैरिड रहना है, जिस जो जिसकी शादी नहीं हुई है वही फॉर्म भर सकता है। एडिशनल पाँच साल मिलेगा S C S T candidate के लिए, तीन साल ओबीसी वालों के लिए और दो साल एडिशनल फीमेल कैंडिडेट के लिए मिलेगा। वैसे नॉर्मल एज साढ़े सत्रह से पच्चीस रहती है। इस, इसमें कुछ सीट रिजर्व भी है, चालीस सीट में अनरिजर्व है, सोलह सीट है। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन में चार रखा गया है, ओबीसी के लिए ग्यारह है, एससी के लिए छः सीट है और एसटी के लिए तीन सीट रखी गई है। कोर्स की फ़ीस चार लाख पचास हज़ार रखी गई है मेल कैंडिडेट के लिए और फीमेल के लिए तीन लाख साठ हज़ार रखी गई है। कैंडिडेट मेडिकली फिट होना चाहिए, जो कि ये फिटनेस सर्टिफिकेट आपको डीजी अप्रूव से, डीजी का अप्रूव डॉक्टर होना चाहिए, वहीं से सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास। जो भी एलिजिबल कैंडिडेट है जो फॉर्म फिलअप करेंगे, एग्जाम सेंटर चार जगह दिया गया है। पहले एक है दिल्ली, दूसरा है मुंबई, तीसरा है कोलकाता और चौथा है चेन्नई। आप इसमें से कहीं भी आप फॉर्म भर सकते हैं। एग्ज़ाम दे रहे हैं कि दो घंटे का होगा, मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन रहेंगे, प्रोफेशनल नॉलेज टेस्ट थोड़ा रहेगा, इंग्लिश लैंग्वेज का टेस्ट रहेगा, एप्टीट्यूड का रहेगा, रीजनिंग भी रहेगा उसमें। इसकी सबसे बड़ी बात यही है कि ये पहली बार हो रहा है कि gp rating का एंट्रेंस टेस्ट इंग्लिश और हिंदी दोनों में हो रहा है। तो ये आप दोनों चूज़ कर सकते हैं, या तो इंग्लिश में दे सकते हैं या हिंदी में, जो हिंदी वाले स्टूडेंट हैं हिंदी में भी दे सकते हैं। अगर आप एक बार एग्ज़ाम सेंटर चूज़ कर लेंगे तो आपका चेंज नहीं होगा। इसकी फ़ीस एक हज़ार रखी गई है, एंट्रेंस की फ़ीस एक हज़ार रखी गई है जनरल के लिए, ओबीसी के लिए और एस सी एस टी और फीमेल कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रखी गई है Application fees. अगर आप सिलेक्ट हो जाएंगे तो ये वेबसाइट है, देखिए W W W dot M T I dot ship India dot com slash notification, इस पर लिस्ट कर दिया जाएगा। आप इनकी वेबसाइट पर जाकर चेक कर लीजिए। ये जो सामने दिख रही है, हम डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे ये लिंक, आप वहाँ से भी जाके चेक कर सकते हैं। ये एग्ज़ाम दे रहे हैं, एग्ज़ाम पच्चीस पाँच दो हज़ार चौबीस को, संडे को, ऑलमोस्ट संडे है तो पच्चीस पाँच चौबीस को इस, इनका साढ़े दस बजे एग्ज़ाम होगा। जो भी मेरिट लिस्ट बनेगी वो जितने भी बच्चे देंगे उसके हिसाब से बनेगी, कैंडिडेट जितने रहेंगे उसके हिसाब से लिस्ट बनाएंगे लोग, उसके उसमें शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा इसको। और जो भी पास होंगे उनको जून के महीने में इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। जो भी फाइनल होंगे वो M T I marine training institute S C I की वेबसाइट पर लिस्ट कर दिया जाएगा, या तो आप आपको ईमेल से भी बता दिया जाएगा कि आप सिलेक्ट हो गए हैं। और इंटरव्यू के टाइम में आपको पासपोर्ट लाना ज़रूरी है, तो अभी जिसका पासपोर्ट नहीं है वो तत्काल में अप्लाई कर दो, पासपोर्ट इंटरव्यू के टाइम में चाहिए इनको। और इसका फॉर्म फिलअप कैसे करना है ये देखिए, एस सी आई डॉट इनकी वेबसाइट है S C I dot marine I M S dot com slash application form slash G P rating, ये हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। यहाँ से जाकर फॉर्म फिलअप करिए, यहीं से फीस पेड करिए, उसके बाद में आपका हो जाएगा। नीचे ये देखिए अपना ईमेल दी भी दिए हैं, M T I at the rate S C I dot C O dot in. आप इस पर कुछ क्वेरी है तो ईमेल भी कर सकते हैं। ये Phone Number भी दिए हैं ये लोग, आप डायरेक्ट फ़ोन भी कर सकते हैं उनको। ये उनका लिंक है, तीनों हम वेबसाइट दे देंगे, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा, वहाँ से जा सकते हैं। अगर आपको फॉर्म डिटेल में कैसे भरना है अगर चाहिए तो कमेंट करिए, मैसेज करिए, हम वो भी बना देंगे कि आपको फॉर्म फिलअप कैसे करना है डिटेल में। Thank you. I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करना भूलिए। Thanks for watching.